नमस्कार दोस्तों, मैं आशी शेकबर फिर्षे आपका श्रागत करता हूँ, मैं बात करता हूँ, आज पंजाब उनिवस्टी के एक लेटेस्ट न्यूज आई है, उन्होंने एक सर्कुलर जाली किया है जिसमें कि इस्टूजेंट्स को पंजाब उनिवस्टी के जो रुपे उनको नाइटीन फर्टी रुपीज उनको पे करना है अंडर दा स्कीम आप टीचर स्टार्मेंट बेनिफिट फंड के तहत उनको उननी सो चालिस यानी की रुपए उनको देने हैं यानि कि जो यह फीस है यह पहले पंदरा सु रुपए थी इसको बढ़ा करके उननी सो चालि ढ़àng है यह टीचर सितर्मेंट बैनिफिट फंड नोकी इस्टुएंज को पर ना होता है जो अंडर गेको आप करना होता है जो यह गोई प Łे कॉलिज को शर्थ अनजाब यूश्ती-ऊनिवस्टी University for the session of the 2017-17-18 they have to pay 1940 rupees for the retirement fund यहां पर बता दे जो student organization है अफ़ी पंजाब University they are planning to do they are planning to do planning to do protest against the authorities of the Punjab universities तो इस तरीके से 245 में देखा जाये तो जो फीज थी वो थी 500 रूपई थी वो 400-500 के बीच में थी लेकिन 2010 में जो फीस हुई वो बढ़ा करके 1500 कर दी गई तियानि कि एतना ज़्यादा फीस इंक्रिवेंट कर दिया गया उसके बाद अब आकर के 2017-18 के सेसन में इन्होंने इसी फीस को बढ़ा करके 1940 रुपए कर दिया गया है तो इसके लिए एक बहुत ज़्यादा यह है पंजाब उनिवस्टी में जो है ऐसी चीज़े मदलब हो रही है कि जिससे की उनकी छवी पे धुमिल हो रही है यहां पर बता दे पंजाब उनिवस्टी में यह जो है जो यह टीचर्स फंड है यह एक्चवल में नॉन गवर्मेंट के लिए एक अठा किया जाता है कल्थ किया आता है कॉलिज इसको यह जो है एक एक रेगुलेटरी बार्डी है एक लाग अंड ओर है कि कॉलेज अपना यह एकाउंट अलग मेंटेन करे और teachers को retirement के बाद में उनको pay करता है लेकिन अभी तीन सो टीचरों ने एक retirement case file किया था जिनको जो है अब उनको retirement के पैत यह benefit नहीं मिल पाया था जिसको जो है जो है जो है जो है इस तरीके से हम जो है कर सकते हैं लेकिन कई college ऐसे हैं जो जो है जगवन सिंग है जो प्रेसिडेंट पंजाब चंडिगर्ड टीचर्स यूनियन के अध्यच्छ हैं वो बताते हैं कि उन्होंने कई बार उन्होंने VC को vice chancellor को कई बार mail लिखा कि college के inspection करें एक periodic inspection होना चाहिए जिससे कि college में पता चल सके कि वो fund एक खठा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं what they are doing for the for this scheme but they are not following तो यह अलग से account open करना चाहिए एक पूरी तरीके से account होता है पूरा procedure है यह जो benefit fund है यह teachers को मिलना चाहिए और आसानी से मिल सकता है लेकिन college जो follow नहीं कर रहे हैं वो rules and regulations को they are not following इस तरीके से पूरी तरीके से वो जो है नियमों की धजियां उड़ा रहे है college जिसके वज़े से teachers जो है retirement के बाद परिशान होते हैं और वो case file करते हैं तो इसके लिए यहां पर लेकिन students का कही ना कहीं यहां पर नुकसान होता दिख रहा है क्योंकि 1940 उपए जो कि students को पे करना है एक undergraduate students को पे करना है जो student organization है वो protest करेंगी Monday को आज Sunday है मुदफ circular क्योंकि आज आया है तो Monday कल है अभी college open होगा university open होगी और जो है कर सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए और अगर कोई सुझाओ हो कोई राय हो तो comment करिए और अगर वीडियो को share करना जाते है अपने दोस्तों में तो वीडियो को share करिए ताकि information और भी लोगों तक बहुत सके thank you for watching bye bye take care subscribe my channel if you if you come this video in the first time then please subscribe my channel thank you for watching bye bye take care